हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बहुत ही क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। यहाँ पे आज हम चार्ट पैटर्न के ऊपर बात करने जा रहे हैं। हम यहाँ पे different types of chart pattern को देखेंगे और स्टडी करेंगे और उसके बाद हम उनमें से profitable chart pattern को आइडेंटिफाई करेंगे, यानी हम वैसे चार्ट पैटर्न पे फोकस करेंगे जहां पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे हम चार्ट पैटर्न को सीखते हैं और उसके बाद हम profitable chart pattern को आइडेंटिफाई करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें टाइप्स ऑफ chart pattern को देखना पड़ेगा। अगर आप टाइप्स ऑफ chart pattern की बात करें तो सबसे पहले आता है आपका कंटिन्यूएशन chart pattern. ये नहीं, ये हमें जो ट्रेंड चल रहा उसी ट्रेंड को कंटिन्यू करने का इंडिकेशन देता है और इन सारे चार्ट पैटर्न के ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। दूसरा जो आता है आपका रिवर्सल chart pattern, ये हमें रिवर्सल का इंडिकेशन देता है, यानी जो ट्रेंड पहले से चल रहा है उस ट्रेंड में हमें रिवर्स देखने को मिलता है, यानी ये रिवर्सल chart pattern कहलाता है। उसके बाद आता है आपका बायलैटरल chart pattern, यानी यहाँ पे हमें किसी भी तरह ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है, तो इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं बायलैटरल chart pattern. चलिए अब हम तीनों चार्ट पैटर्न को एक एक करके डिटेल से समझते हैं और स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे हम first type of chart pattern को देखते हैं और वो है आपका कंटिन्यूएशन chart pattern. अगर हम कंटिन्यूएशन chart pattern की बात करें तो उसमें आता है आपका falling wedge, rising wedge, bullish rectangle जिसको हम लोग पैरेलल चैनल पैटर्न के नाम से भी जानते हैं, बियरिश रेक्टेंगल और आपका आता है बुलिश पिनेंट और बियरिश पिनेंट। अब इसको हम लोग कंटिन्यूएशन chart pattern क्यों बोलते हैं, इस कॉन्सेप्ट को भी आपको समझने की जरूरत है और बहुत कम जगह ये कॉन्सेप्ट आपको बताया जाता है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए फॉलिंग वेज में क्या है, आपका जो ट्रेंड है वो अपसाइड की तरफ है, यानी यहाँ पे हमें अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। उसके बाद प्राइस में हमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। जब भी प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है अल्टीमेटली प्राइस में हमें ब्लास्ट देखने को मिलता है, ब्रेकआउट देखने को मिलता है। तो जो ट्रेंड चल रहा है उसी ट्रेंड की तरफ यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, इसके चांसेस ज़्यादा रहते हैं, यानी यहाँ पे हमें इसी तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। तो जो ट्रेंड पहले था अप ट्रेंड, वही ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू है, तो इसी के लिए इसका नाम है कंटिन्यूएशन chart pattern, यानी ये ट्रेंड को कंटिन्यू करता है। लेकिन यहाँ पे 100% गारंटी नहीं है कि आपका ब्रेकआउट हमेशा अपसाइड की तरफ ही देगा। लगभग 85 टू 90% चांसेस रहते हैं कि ट्रेंड के डायरेक्शन में ही ब्रेकआउट देगा, लेकिन कई बार ये ट्रेंड के अपोजिट साइड भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे सकता है, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम राइजिंग वेज पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे आपका देख सकते हैं डाउन ट्रेंड है, और प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन के बाद फाइनली हमें जो ब्रेकडाउन मिलेगा वो डाउन साइड की तरफ ही मिलेगा, यानी जो ट्रेंड है वही कंटिन्यू रहेगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बियरिश पैटर्न में डाउन ट्रेंड है, ब्रेक डाउन जो हमें मिलने के चांसेस रहते हैं वो डाउन साइड की तरफ है, यानी इसी भी तरफ हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो जो भी आप यहाँ पे पैटर्न उठा लो, हर एक में जो ट्रेंड का डायरेक्शन है आगे भी चाहे ब्रेकआउट हो या ब्रेकडाउन हो, जो ट्रेंड कंटिन्यू पहले से चला आ रहा है उसी तरफ हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलने के चांसेस, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं कंटिन्यूएशन chart pattern. हम चार्ट पे चल के इन सारे पैटर्न को आइडेंटिफाई करेंगे और वहां पे हम और डिटेल से देखेंगे कि हमें ट्रेड कैसे इनिशिएट करना। उससे पहले हमें दूसरे टाइप ऑफ chart pattern को देखना होगा, वो है आपका रिवर्सल chart pattern. अब इसका नाम रिवर्सल क्यों पड़ा? क्योंकि यहाँ पे देखिए जो ट्रेंड चल रहा है, सबसे पहले इसमें आता है आपका double top, double bottom, head and shoulder, इसका opposite inverse head and shoulder, rising wedge, इसका अपोजिट आपका फॉलिंग वेज आ जाता है। तो अगर हम डबल टॉप पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपका अप ट्रेंड है, लेकिन डबल टॉप बनने के बाद यहाँ पे जो हमें डायरेक्शन मिलता है इसका वो नीचे साइड की तरफ मिलता है, यानी यहाँ पे ये डाउन ट्रेंड में चेंज हो गया। तो ये क्या किया, जो डायरेक्शन है उसको पूरा का पूरा रिवर्स कर दिया, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं रिवर्सल chart pattern. तो नाम से सारा कुछ इसका कैरेक्टर डिफाइन हो जाता है। और इन सब जो भी chart pattern हम देख रहे हैं, इन सब का प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे किसका प्लेसमेंट होना चाहिए जब हम चार्ट पे आएंगे तो आपको वहाँ पे डिटेल से बताएंगे। वैसे अगर आप हेड एंड शोल्डर पैटर्न को देखो तो इससे पहले अप ट्रेंड है और पूरा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनने के बाद यहाँ पे जो हमें मोमेंटम देखने को मिलता है नीचे साइड की तरफ, यानी डाउन ट्रेंड हो गया। और इनवर्स हेड एंड शोल्डर में पहले आपका डाउन ट्रेंड था, उसके बाद आपका अप ट्रेंड आ गया, यानी हर एक जगह आपको ट्रेंड में रिवर्सल देखने को मिलेगा, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं रिवर्सल chart pattern. उसके बाद तीसरा टाइप ऑफ chart pattern कौन सा होता है, आपका बायलैटरल chart pattern आता है। अब बायलैटरल chart pattern में किसी भी तरफ हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है, जिसमें आता है आपका ascending triangle, descending triangle, symmetrical triangle. Basically जो भी ट्रायंगल पैटर्न आपका होता है वो क्या कहलाता है, वो आपका कहलाता है बायलैटरल chart pattern. यानी यहाँ पे अगर हम असेंडिंग ट्रायंगल की बात कर लें तो यहाँ पे हमें अप साइड की तरफ और डाउन साइड की तरफ किसी भी तरफ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिल सकता है। डिसेंडिंग ट्रायंगल की बात कर ले तो यहाँ पे किसी भी तरफ हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिल सकता है। वैसे सिमेट्रिकल ट्रायंगल की बात कर ले तो यहाँ पे भी किसी भी तरफ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिल सकता है, इसलिए इसका नाम पड़ा बायलैटरल, यानी किसी भी तरफ दोनों डायरेक्शन में हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिल सकता है, अपने आप को तैयार करना। वैसे सारे chart pattern में आपको दोनों साइड के लिए प्रिपेयर रहना है, लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा ही आपको प्रिपेयर करना है। तो चलिए चार्ट पे चल के अब इन सारे chart pattern को देखते हैं, समझते हैं और फिर इन सब में से profitable chart pattern को आइडेंटिफाई करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये चार्ट है आपका एक्सिस बैंक का डेली चार्ट।
टाइम फ्रेम की बात करें तो किसी भी टाइम फ्रेम में इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, इसलिए हम डेली टाइम फ्रेम में आ रहे हैं। अगर आपको chart pattern के बारे में समझना है तो हमेशा आप डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल कीजिए, फिर उसके बाद जब आप इंप्लीमेंट करेंगे तो किसी भी टाइम फ्रेम में इंप्लीमेंट कीजिए, क्योंकि अगर आप लोअर टाइम फ्रेम में समझने को जाओगे तो वहाँ पे बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो आपको कन्फ्यूजन क्रिएट कर देगा, वहाँ पे समझने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए आपको हमेशा डेली टाइम फ्रेम में ही कॉन्सेप्ट को समझना है। इसके साथ एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको chart pattern या फिर टेक्निकल एनालिसिस के बारे में डिटेल से और स्टडी करना from basic to advance systematic तरीके से, तो इसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे हमने सिस्टमैटिक तरीके से candlestick pattern, chart pattern, technical analysis, future options और स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ बताया एकदम सिस्टमैटिक तरीके से, और इस तरीके से बताया कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता आप कोर्स को इनरोल कर सकते हैं और कोर्स को देखने के बाद आप स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर भी बना सकते हैं अगर आप यहाँ पे पार्ट टाइम या फुल टाइम कैरियर बनाना चाहते हैं तो। तो इस तरीके से हमने सारा कुछ वहाँ पे एक्सप्लेन किया है और आपको वहाँ पे वीकली क्लासेस भी मिल जाएंगे, लाइव क्लासेस। तो आपको पसंद आता है तो आप कोर्स को इनरोल कर सकते हैं, लेकिन एक बार मोबाइल ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे विजिट जरूर कीजिए। और यहाँ पे हम सबसे पहले आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम यहाँ पे बात करें profitable chart pattern की, तो जितने भी chart pattern है सारा chart pattern आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित हो सकता है, आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है, लेकिन उसका प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसका प्लेसमेंट कहाँ पे है वो डिफाइन करेगा कि वो पर्टिकुलर chart pattern हमें प्रॉफिट बना के देगा या नहीं देगा। अगर वो गलत जगह पे बना है तो चाहे कितना भी ज़बरदस्त chart pattern क्यों ना हो जाए, चाहे वो क्यों ना हेड एंड शोल्डर हो या फिर इनवर्स हेड एंड शोल्डर हो, आपको वो भी नुकसान बना के दे सकता है। लेकिन अगर उसका प्लेसमेंट सही जगह पे है तो आपका सिमेट्रिकल chart pattern या फिर पैरेलल chart pattern वो भी आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है। अब हमें प्लेसमेंट को कैसे डिफाइन करना होगा, कैसे हम पता करें कि कौन सा chart pattern कहाँ पे बनने के बाद उसका एक्यूरेसी लेवल हाई होगा, ये आपको सीखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले जो chart pattern का बनना चाहिए, दो ही जगह बनना चाहिए, आइदर वो आपका सपोर्ट लेवल के करीब बनेगा और सपोर्ट लेवल आपका स्ट्रांग वाला होना चाहिए, या फिर रेजिस्टेंस लेवल के करीब बनेगा, तभी हम यहाँ पे ट्रेडिंग इनिशिएट करेंगे। इसके बीच में अगर कहीं पे भी बनता हुआ दिखता है तो हम ट्रेडिंग इनिशिएट नहीं करेंगे, वो chart pattern आपको प्रॉफिट बना के नहीं देगा, आपको ट्रैप में फंसा सकता है और अल्टीमेटली आपको लॉस उठाना पड़ेगा। इसलिए हमें उसी chart pattern पे फोकस करना, वही chart pattern profitable chart pattern होगा जो कि आपका सपोर्ट लेवल बन रहा हो या फिर रेसिस्टेंस लेवल पे बन रहा हो। जैसे यहाँ पे आपका सिमेट्रिकल chart pattern का फॉर्मेशन हुआ है।
अब इससे पहले हमें देखना है कि यहाँ पे कोई सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल है या नहीं है। यहाँ पे अगर हम बात करें देख सकते हैं आपका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिखा और काफी लंबा सपोर्ट लेवल है, वो भी कहाँ पे, डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पे, जिस पे हम भरोसा कर सकते हैं। उसके बाद यहीं से हमें क्या हुआ, प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है। और ये आपका कौन सा chart pattern है, मैंने आपको पहले बताया था, ये आपको बायलैटरल chart pattern है जिसमें हमें किसी भी तरफ ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे प्राइस आपका इधर से अगर ऊपर साइड की तरफ निकलता है तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। अगर इसको ब्रेक करके नीचे जाता है तो हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे, यानी यहाँ पे हम दोनों डायरेक्शन के लिए तैयार रखेंगे। अगर सेल साइड की तरफ जाता है that means to ये सपोर्ट लेवल ब्रेक करके नीचे गया और जैसे ही सपोर्ट लेवल ब्रेक होगा that means to हमें मेजर ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। और अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है तो that means to support के पास से हमें क्या देखने को मिला है, रिवर्सल देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम आसानी से बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करके प्रॉफिट बना सकते हैं और अल्टीमेटली ब्रेकआउट आपका देखने को मिला, यानी प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकला है। तो जैसे ऊपर साइड की तरफ निकला है यहाँ पे, या फिर कैंडल क्लोजिंग के बाद आप कहीं पे भी बाई साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। ये कैंडल का लोएस्ट पॉइंट आपका एसएल के रूप में काम करेगा। प्राइस नीचे आया है लेकिन देख सकते हैं एसएल को ये हिट नहीं किया है, स्लाइटली से एसएल बच गया है। उसके बाद ऑल द वे प्राइस आपका ऊपर गया। आप यहाँ पे या यहीं पे चाहो तो आप अपना प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सिमेट्रिकल chart pattern के बेसिस पे भी हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन इसका प्लेसमेंट आइदर कहाँ पे होना चाहिए, आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास होना चाहिए या फिर सपोर्ट लेवल के पास होना चाहिए। इस केस में इसका फॉर्मेशन कहाँ पे है, इसका फॉर्मेशन आपका सपोर्ट लेवल के पास, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेड करेंगे और सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के बीच में फॉर्म होगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। ये कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान रखना, ये कंडीशंस है profitable chart pattern के लिए। हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे भी हम देखते हैं एक chart pattern का फॉर्मेशन हुआ है। और इन जनरल जो आपको सबसे ज़्यादा chart pattern देखने को मिलेगा, आपको ट्रायंगल chart pattern देखने को मिलेगा और इस तरह का पैरेलल चैनल chart pattern देखने को मिलेगा। पैरेलल चैनल आपका स्ट्रेट हो सकता है, आपका ऊपर हो सकता है या फिर नीचे हो सकता है। आपका double top, double bottom, triple top, triple bottom, head and shoulder, ये सारे फ्लैग पैटर्न आपका राइजिंग वेज, फॉलिंग वेज वो थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। ये जो भी पैटर्न है वो हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा, यानी प्राइस का डायरेक्शन आपका अप ट्रेंड में, यहाँ पे आपका पहला टॉप का फॉर्मेशन किया, फिर प्राइस आपका नीचे आया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर आपका दूसरा टॉप का फॉर्मेशन किया, यानी यहाँ पे आपका क्या फॉर्म किया है, ये आपका डबल टॉप का फॉर्मेशन किया है। उसके बाद जैसे डबल टॉप बनाया हम नेक लाइन फाइंड करेंगे, ये हमारा नेक लाइन हो गया।
और मैंने आपको बताया था कि डबल टॉप पैटर्न को हम लोग क्या बोलते हैं, एम पैटर्न भी बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है, ये आपका कौन सा है, ऑलरेडी बता दिया था कि रिवर्सल chart pattern है, मतलब जो अप ट्रेंड है अब उसके बाद हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो ये नेक लाइन है, जैसे प्राइस नेक लाइन को ब्रेक करके नीचे जाएगा हम सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे और जहां से अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ ये हमारा टारगेट प्राइस होगा। इस तरीके से हम प्रॉफिट बना सकते हैं और यहाँ पे हमें बिग प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता है। तो इस तरीके से अब हमें देखना है कि इसका प्लेसमेंट कोई रेजिस्टेंस लेवल के पास है या नहीं है, क्योंकि अप ट्रेंड है और अप ट्रेंड के बाद ये डाउन ट्रेंड का इंडिकेशन दे रहा है, इसलिए इसका फॉर्मेशन रेसिस्टेंस लेवल के पास होना बहुत ज़्यादा जरूरी है डबल टॉप पैटर्न का। तो इससे पहले अगर हम बात करें तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे पीछे आने की ज़रूरत होगा। अगर आप थोड़ा सा पीछे आते हैं तो देख सकते हैं इसी लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल का बिल्डअप हुआ है और मल्टीपल टाइम लगभग वन टू थ्री और फोर टाइम्स इसी रेजिस्टेंस लेवल करीब आके प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा है। मतलब यहाँ पे आपका एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन हुआ है और उसके बेसिस पे हम आसानी से ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसका फॉर्मेशन अगर रेजिस्टेंस लेवल के पास नहीं होता तो इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं करते। उसके बाद अगला chart pattern back to back form हुआ क्या, आपका फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ। देख सकते हैं ये आपका फ्लैग पैटर्न है, फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ और ये भी कहां से फॉर्मेशन हुआ, सपोर्ट लेवल के करीब से ही आपका जनरेट होता हुआ दिखा है। और फ्लैग पैटर्न क्या डिनोट करता है, ये आपका कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रेंड को डिनोट करता है, यानी जो ट्रेंड पहले से वही ट्रेंड आगे भी कंटिन्यू रहेगा। अप ट्रेंड है मतलब यहाँ पे जो हमें ब्रेकआउट मिलेगा वो अपसाइड की तरफ ही मिलेगा और यहाँ पे प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन के बाद फाइनली अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मिला, यहीं पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जिसको आसानी से इसने हिट किया। तो देख सकते हैं सारे चार्ट पैटर्न का प्लेसमेंट यहाँ पे आपका जरूरी है, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल करीब, तभी हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे। उसके बाद एक और चार्ट पैटर्न आप फाइंड कर सकते हैं, ये आपका बन गया डबल बॉटम पैटर्न। प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आया, यहाँ पे आपका पहला बॉटम बनाया, फिर आपका ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर दूसरा बॉटम बना। जैसे ही डबल बॉटम पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ हम नेक लाइन फाइंड करेंगे, ये हमारे लिए नेक लाइन है। और ये कौन सा chart pattern है, ये आपका है रिवर्सल chart pattern. अगर आपको ये chart pattern रिवर्सल, बायलैटरल या कंटिन्यूएशन ये ध्यान नहीं है तो कोई बात नहीं है, बस आपको कैरेक्टरिस्टिक्स ध्यान रखना और आपको ये फाइंड करना है कि सपोर्ट लेवल के पास इसका फॉर्मेशन होना चाहिए, यानी डबल टॉप का फॉर्मेशन रेजिस्टेंस लेवल के पास होना चाहिए, डबल बॉटम का आपका सपोर्ट लेवल के पास होना चाहिए। एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ, जो भी पैटर्न आपको अपसाइड की तरफ इंडिकेशन देता है उसका फॉर्मेशन यानी अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देता है उसका फॉर्मेशन सपोर्ट के पास होना जरूरी है, और जो भी आपका डाउन ट्रेंड का इंडिकेशन देता है उसका फॉर्मेशन आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास होना जरूरी है, तभी हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड अवॉइड कर देंगे। सिंपल सा टेक्निक है। यहाँ पे हमें अपसाइड की तरफ हिंट मिल रहा है तो हम सपोर्ट के पास देखेंगे, यहाँ पे सपोर्ट लेवल पहले से बना हुआ है तो हम यहाँ पे इसके लिए जाएंगे और फिर हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करके इस टारगेट प्राइस के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। ऐसा ही आपको मल्टीपल एग्जाम्पल देखने को मिल जाएगा।
अब हम थोड़ा कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए आपका फ्लैग पैटर्न बना, कंटिन्यूएशन पैटर्न है, आपका कंटिन्यू किया, इसके बाद आपका डबल क्या बना, डबल टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ और यहाँ पे आपका कोई पहले से रेजिस्टेंस लेवल नहीं था लेकिन फ्रेश रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया है। उसके बाद फिर आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना। इसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है हेड एंड शोल्डर पैटर्न को। हेड एंड शोल्डर पैटर्न में क्या बनता है, सबसे पहले आपका एक बनता है लेफ्ट शोल्डर, फिर आपका इससे थोड़ा सा ऊपर आपका यहाँ पे हेड बनता है, फिर आपका बनता है राइट शोल्डर। तो ऐसे ही यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे एक हाई फॉर्मेशन किया, अभी हाई फॉर्मेशन किया, अभी हम इसको हाई लिख देते हैं क्योंकि पता नहीं है कि आगे कौन सा पैटर्न हमें बनता हुआ दिखेगा। फिर प्राइस आपका नीचे गया, फिर ऊपर गया है, तो यहाँ पे आपका दूसरा हाई बना है। जैसे ही तीसरा हाई आपका पहले हाई के आसपास बनेगा तो हम यहाँ पे क्या फॉर्म कर लेंगे, हम यहाँ पे ये कंफर्म कर लेंगे ये आपका हेड एंड शोल्डर है, ये आपका लेफ्ट शोल्डर बन गया और ये आपका यहाँ पे हेड बन गया और ये आपका बन गया राइट शोल्डर। अब यहाँ पे दो तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। जैसे ही राइट शोल्डर बना, प्राइस नीचे आना स्टार्ट किया, यहीं पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा और जहां से ये बनना स्टार्ट हुआ था इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। नहीं तो अगर ये नेक लाइन को ब्रेक करके नीचे गया तो यहाँ पे भी आप सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं और इस टारगेट प्राइस के लिए आप जा सकते हैं। इस तरीके से हम दो तरीके से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। और ये भी आपका कैसा पैटर्न है, रिवर्सल पैटर्न है, क्योंकि इससे पहले अप ट्रेंड था और इसके बाद हमें डाउन ट्रेंड की तरफ डायरेक्शन जाता हुआ दिखा। तो इस तरीके से आप पैटर्न को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इसका फॉर्मेशन देख सकते हैं। पहले से यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन हुआ था, उसे करीब फॉर्मेशन हुआ है, यानी रेजिस्टेंस लेवल करीब आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है, सही है। और इनवर्स हेड एंड शोल्डर अगर बनना है तो वो सपोर्ट के करीब बनना चाहिए। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल वो दो चीज़ हमें आइडेंटिफाई करना, वही बताएगा कि कौन सा पैटर्न प्रॉफिटेबल है और कौन सा पैटर्न प्रॉफिटेबल नहीं है। तो कौन सा पैटर्न सपोर्ट के पास बना, कौन सा पैटर्न रेजिस्टेंस रिपीट, तो कौन सा पैटर्न सपोर्ट के पास बना, कौन सा पैटर्न रेजिस्टेंस लेवल के पास बना, वो देख के हम पता कर सकते हैं कि ये profitable पैटर्न है या फिर नहीं है। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके एनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।